तो उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। यहाँ पर मैं एक बार फिर से हाजिर हूँ आपके सामने एक छोटी सी शॉर्ट सी अपडेट लेकर एक Altcoin के बारे में, और काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा इस वीडियो में, क्योंकि हमारा जो भी कंटेंट होता है वो सिर्फ एजुकेशनल और इन्फॉर्मेशन पर्पज़ से होता है। हम कोई फाइनेंशियल एडवाइस बिल्कुल नहीं देते हैं और हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आप जो भी करो, बाई या सेल करने से पहले कुछ भी करो तो खुद की भी एक रिसर्च करो, उसके बाद कुछ करने की कोशिश करो, क्योंकि यहाँ पर हम जो भी कंटेंट प्रोवाइड कराते हैं, आपको जो भी वीडियो प्रोवाइड कराते हैं, वो सिर्फ एजुकेशन आपको सिखाने के तौर पर होता है, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। हमारी जितनी सर्विसेज हैं टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट हैं, इस चीज़ का ध्यान रखें। यहाँ पर दोस्तों एक पिक्चर मैंने थंबनेल पर जो अपलोड की है, जिस पर आप देख रहे हो कि ये वही पिक्चर है। आप देखोगे तो इस तरह से एक ट्रेंड लाइन जा रही है ऊपर, और प्राइस जब भी इस पर आता है तो एक बाउंस बैक लगता है, प्राइस में एक बाउंस बैक लगता है, इस तरह से एक बाउंस बैक लगता है। तो यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि क्या है ये, यहाँ पर देखो काफ़ी बार मैंने बोला आप लोगों को समझाने की कोशिश की, सप्लाई जोन होती है, Demand Zone होती है, ठीक है। सप्लाई जोन वो होती है जहाँ से प्राइस नीचे गिरता है, Demand Zone वो होती है जहाँ से प्राइस ऊपर जाता है। ये टेक्निकल एनालिसिस का एक अहम हिस्सा है, जैसे कि आप सपोर्ट और रेजिस्टेंस समझते हो, उसी का एक अच्छा, मतलब उससे भी एक अच्छा नायाब तरीका है ये डिमांड और सप्लाई जोन। इसको हमें समझना बहुत ज़रूरी होता है, और यहाँ पर अगर हम इसको समझ लेते हैं, सीख लेते हैं, तो काफ़ी कुछ हमें यहाँ पर समझने को मिल सकता है। देखो इस Altcoin की मैं अपडेट करूँगा, यहाँ पर मैं बताने की कोशिश करूँगा कि प्राइस एक अपनी Demand Zone पर आ गया है, प्राइस Demand Zone पर आए, ऊपर जाए, वहाँ से ऊपर चल सकता है, इसके चांसेस होते हैं। तो कुछ चांसेस ये भी होते हैं कि वो Demand Zone को नीचे की तरफ भी ब्रेक कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें सब कुछ समझना होगा, सब कुछ देखना होगा, सब कुछ सीखना होगा। तो आप सीखो, फ्री ऑफ कॉस्ट है सब कुछ मेरी तरफ से, आप सीखो और आगे भी लोगों को शेयर करो ताकि और लोग भी सीखने की कोशिश करें। देखो यहाँ पर इस Altcoin की अपडेट के साथ मैं उदाहरण के तौर पर, एग्जाम्पल के तौर पर तीन चार चार्ट आपको और दिखाऊंगा, जिसमें कुछ स्टॉक्स के चार्ट होंगे और काफ़ी आपके जाने पहचाने स्टॉक के चार्ट होंगे। आप सोचोगे कि यार अगर ये चीज़ पहले मालूम होती तो पता ही होता कि हाँ कहाँ पर एक Demand Zone है इन स्टॉक्स की, कि जहाँ पर आता है प्राइस तो वहाँ से डिमांड आती है। आप देखोगे लाइव चार्ट पर यहाँ पर मैं दिखाने की कोशिश करूँगा। और दूसरी चीज़, उसमें एक ऑल्ट का भी, उसमें एक Altcoin का भी मैंने चार्ट लिया हुआ है, जिस पे बड़े टाइम फ्रेम पर आपको Demand Zone दिखाने की कोशिश की है। देखो बड़े टाइम फ्रेम पर ही Demand Zone देखनी चाहिए, क्योंकि वहीं से सारा रिजल्ट हमें मालूम होता है। यहाँ पर दोस्तों मैंने पहला जो स्टॉक का चार्ट लिया है, आप देखोगे तो टाटा मोटर्स, काफ़ी आपने नाम सुना है और कोई भी मेरे ख्याल से ऐसा नहीं है वर्ल्ड वाइड जो टाटा मोटर्स अब ऑटोमोबाइल सेक्टर की कंपनी है इसको ना जानता हो, ठीक है। अब आप देखो कितना यहाँ पर ज़बरदस्त Demand Zone बनी हुई है कि जब भी प्राइस आता है ज़बरदस्त तरीके से पुल बैक मारता है, प्राइस गिर के आता है, पुल बैक मारता है। प्राइस गिर कर 2020 में भी आया था और 2020 में मैंने, 2020 में मैंने यहाँ पर टाटा मोटर्स को भी अपने चैनल से अपडेट किया था। 64 रुपीज़ के आसपास प्राइस आया था, 74 रुपीज़ के आसपास प्राइस आया था। वहाँ पर भी लोगों को बताने की कोशिश की थी और प्राइस जब इस टॉप से गिरने वाला था, जब भी मैंने बताया था टाटा मोटर्स के बारे में, और प्राइस वहाँ से गिरा भी था। और जब Demand Zone पर आया था तो वहाँ पर ये मैंने ये Demand Zone वहाँ पर दिखाई थी कि प्राइस यहाँ से पुल बैक करके ऊपर जा सकता है। 64 रुपीज़ का लो लगाने के बाद प्राइस लगभग 500 के आसपास यहाँ पर हमें देखने को मिला था, आप देख सकते हो। तो ये Demand Zone है, ये जो मार्केट में इन्वेस्टर होते हैं वो इन Demand Zone का उपयोग करते हैं और यहाँ पर समझ समझने की कोशिश करते हैं कि हाँ कहाँ पर उनको अपने इन्वेस्टमेंट को करना है। सेफ साइड क्या है, देखो प्राइस काफ़ी इस यहाँ से गिरा, इस बॉटम पर आया, उन्होंने ख़रीदा, यहाँ पर बेचा, ठीक है। यहाँ से गिरा, जैसे उन्होंने देखा Demand Zone पर प्राइस आ रहा, फिर इन्वेस्टमेंट किया, फिर प्राइस ऊपर चला गया, फिर नीचे आया। तो यहाँ पर ये आपको मंथली चार्ट है, एक चीज़ का और ध्यान रखना है, मंथली चार्ट है। देखो यहाँ पर संयम और सब्र, ये दो चीज़ है मार्केट में, जब आप इसको करते हो तो रिजल्ट बहुत अच्छे आते हैं। अब यहाँ पर हमें उसका मतलब ये नहीं होता इन्वेस्टमेंट हम किसी भी चीज़ में कर दें, किसी कूड़ा करकट में कर दें, ऐसा नहीं है। हमें stock market में हो या हम क्रिप्टो में हो, हमें उन चीज़ों में इन्वेस्टमेंट करना है जिस पे हमें लगे कि हाँ ये चीज़ मजबूत है। लोग मीम टोकन्स के पीछे भागते हैं, यहाँ पर stock market में भी काफ़ी पैनी स्टॉक होते हैं, उसके पीछे भागते हैं, तो वहाँ पर उनको रिजल्ट मिलता नहीं है। अब चलते हैं दूसरे स्टॉक के चार्ट पर। ये देखो, ये भी ऑटोमोबाइल सेक्टर की एक जानी पहचानी कंपनी जिसका नाम है अशोक लेलैंड। आप देखो एक लाइन के ऊपर इस प्राइस पुल बैक कर रहा है, लाइन पर जब भी हिट करता है एक मैजिक तरीके से प्राइस ऊपर की तरफ पुल बैक करता है। आप देखो यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखो, ये ट्रेंड लाइन सन 2000 से 2000 से ये ट्रेंड लाइन वर्क कर रही है और लगभग 22 से 23 साल हो गए अच्छे से वर्क किया इस ट्रेंड लाइन ने। जब भी प्राइस पर आया है प्राइस ऊपर भागा है। आप देख लो मंथली चार्ट है, यहाँ पर आपको मैं बता देता हूँ कि मंथली चार्ट है। ये ट्रेंड लाइन पर जब भी प्राइस आ रहा है पुल बैक किया। 2020 में देखो मैं जो stock market में ट्रेडिंग करता हूँ तो ऑटोमोबाइल सेक्टर मेरा पसंदीदा सेक्टर है और मुझे काफ़ी पसंद है, ठीक है। तो मैं ये दो स्टॉक में अच्छा खासा ट्रेडिंग करता हूँ और यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करता हूँ, ट्रेडिंग तो नहीं करता हूँ मैं ज़्यादा। यहाँ पर देखेंगे तो जब ये आया था तीस रुपये के आसपास इसको मैंने बाई किया था और वहाँ से अच्छा खासा प्राइस 170 तक हाई लगाया। तो आप समझ सकते हो कितने परसेंट का रिटर्न है। क्रिप्टो का इतना रिटर्न नहीं होता है, लेकिन फिर भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा रिटर्न होते हैं। तो ये दो स्टॉक के चार्ट हो गए जो मैंने आपको दिखा दिया। अब चलते हैं आपकी जानी पहचानी क्रिप्टो Ethereum. आप देखो कितनी 2016 के बाद से लगभग 2017 से ये Demand Zone बनी हुई है। प्राइस आया, पुल बैक मारा, फिर गिर के आया 2020 में इस ट्रेंड लाइन के ऊपर आया, पुल बैक मारा, अभी भी लगभग उस ट्रेंड लाइन के आसपास है। तो यहाँ से थोड़ा बहुत नीचे ऊपर कर सकता है क्योंकि मंथली चार्ट यहाँ पर Ethereum का भी है और यहाँ से टाइम लग सकता है, लेकिन यहाँ पर एक Demand Zone के आसपास है। ठीक है, तो ये तीनों चीज़ें हो गई। अब आपके मन में जो कौतूहल मचा होगा वो ये कि वो Altcoin कौन सी है जिसका चार्ट मैंने यहाँ पर सबसे पहले आपको दिखाया था। तो यहाँ पर मैं बता देता हूँ कि ये Altcoin का नाम है TWT, यानी trust wallet token. देखो यहाँ पर ये जब इसने इस हाई को ब्रेक किया था, जब भी मैंने बताया था कि यहाँ से प्राइस सडन पंप करेगा, क्योंकि यहाँ पर हमने देखा था कि ये हाई कनेक्ट हो रहा था, ये हाई बन रहा था, ये हाई बन रहा था, यानी एक रेजिस्टेंस एरिया बन रहा था जिसको यहाँ पर ब्रेक करके अच्छा खासा ऊपर रिजल्ट दिया, लगभग एक डॉलर के ऊपर आसपास ऊपर गया था, मतलब 1.32 के आसपास था, वहाँ से 2.52 या 58 के आसपास गया, उसके बाद वहाँ से लगातार नीचे गिर रहा है। तो ये Demand Zone के आसपास आ चुका है। ठीक है, अब यहाँ पर हमें समझना होता है, देखो यहाँ पर 70% चांसेस होते हैं कि इस Demand Zone पर प्राइस, मतलब एक जैसे कि आपने एक गेंद देखी होगी, गेंद ऊपर से नीचे गिरती है, ज़मीन पर आके लगती है और उसके बाद वहाँ से बाउंस बैक कर जाती है। तो कभी यहाँ पर उसी तरीके से ये टेक्निकल एनालिसिस में भी होता है कि प्राइस ऊपर से नीचे आया, यहाँ पर बाउंस बैक करके ऊपर चला गया, लेकिन 70% चांसेस होते हैं कि यहाँ से प्राइस ऊपर जा सकता है, लेकिन 30% 20% चांस ये भी होते हैं कि ये Demand Zone ब्रेक भी हो सकती है। काफ़ी कम चांसेस होते हैं ब्रेक होने के, लेकिन यहाँ पर ये हो सकता है, ये भी पॉसिबल है। तो यहाँ पर हमें अपने नाक कान आँख सब खोल कर यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको ये इंडिकेशन कर दिया कि यहाँ पर ये Altcoin अपनी Demand Zone के आसपास है। अब आप भी अपनी रिसर्च करना, मेरे कहने पर या किसी के कहने पर इन्वेस्टमेंट या ट्रेडिंग नहीं की जाती है, ये ध्यान कर लो अच्छे से। यहाँ पर मैं सिखाने की कोशिश करता हूँ, आप सीखो, चार्ट पर उसका खुद भी एनालिसिस करो और धीरे धीरे जब कोई चीज़ आप करते रहोगे आपको कुछ भी नहीं आता है, कोई ट्रेडिंग कोर्स लेने की ज़रूरत नहीं है, आप खुद भी धीरे धीरे करते रहोगे, सब कुछ आपके समझ में आ जाएगा। तो ये सिंपल सी एक छोटी सी अपडेट थी और उम्मीद करूंगा काफ़ी इंटरेस्टिंग होगी आपके लिए। अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करना और जो लोग नए हैं चैनल को पहली बार देखना सब्सक्राइब करना, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना। अब यहाँ से चलते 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 बात कर लेते हैं काम की। अगर प्राइस यहाँ से ऊपर जाता है तो 1.5 तक ऊपर जा सकता है, 1.17 के आसपास है अभी, यानी 1.5 तक आ जा सकता है, पहला टारगेट हो सकता है। उसके बाद इस हाई को जाकर टेस्ट कर सकता है जो कि लगभग 2.5 के आसपास हो सकता है। तो ये सिंपल से अपडेट थी, नेक्स्ट अपडेट मिलने की कोशिश करता हूँ। जब तक मुझे याद दिए, जय हिंद जय भारत।